भागना मतलब के उड़के जाते तो भागा मानते हैं, नीचे सुरंग बनाके जाते तो भागा मानते हैं, चारो तरफ पुलीस हैरू आसम कैसे पारोंगे, तो किसी ने हाथ छोड़ा होगा अपना, किसी ने रास्ता दिया होगा, हो सके हमारे चाहने वाले पुलिस के लोग हो दर्मियान मैंने नहीं करने से भी दो धाई हजर सभा किया है उस दर्मियान अरश्ट करते हैं विसूनगर जैसे ही हम क्रोस करते हैं संजदा का फोन आता है कि जराम भाय नगले थाना की पुलीस आपको डिटेंड करने के लिए आई है आप नमिनेशन करेंगे और वे लोग ड सच्चाई आखिर है क्या यहां से पोसीबल ही नहीं कि हमको पकड़ के ले जाएंगे यहां उपद्रव हो जाएगा यहां आप पर यह घटना घट जाएगी क्यों पब्लिक का मुमेंट घजब का है जोहार जारखन्ड जय जारखन्ड सबसे पहले आप तमाम जारखन्ड वास्यों को मेरा 779-9 आपने इस युवा को इतना हिम्मत देने का काम किया इतना प्यार इतना समर्थन और इतना समर्पन आपको मिला कि आज प्रिराज में कहीं अगर कोई चर्चा का विशय है तो आपका लाडला बेटा आपका छोटा भाई आपका टाइगर जराम मा तो प्रिराज में चर्चा का विशय है यह आपका प्यार है यह आपका असिरबाद है तो चलिए बिशय को लंबा ना ले जाते हुए सीधा बात करते हैं, बहुत थारे सवाल आपके जहन में होंगे, बहुत थारे सवाल हमारे आलोचकों के जहन में होंगे, बहुत थारे सवाल गाओं के चोपाल से उट रहे होंगे, उन सवालों का मैं खुद आज खुद से सवाल भी पूछूंगा, और उन सवालों का उत्तर भी दे सेलेक्ट किया गया है एक रिमर आया कि नहीं अंतिम पेपर को सेलेक्ट किया गया है और तीन पेपर रिजेक्ट हुए है जो की सत्य नहीं है तीन पेपर सेलेक्ट हुए है एक पेपर रिजेक्ट हुआ है अब रिजेक्ट क्यूं हुआ है थोड़ा सा कारण बता देते हैं कि बहुत साथ लोग कहने लगे कि पड़े लिखे नौजवान आर गलती कर रहे हैं तो एक बात किलियर अब जान लेजे कि नॉमिनेशन फार्म वकील भरते हैं और वकील रहे हैं या कोई रहे हैं सबसे पहले उनका धनेबाद कुछ तुर्टियां हो जाती हैं मानव यह भुल हो पर्दे हुए था क्यूकि हमने लगभग 2-3 दिनों में 5 बाध हम लोगों ने paper में case के सिलसिले में reject किया था काटकूट किया था चूझक नया नया case हमें मिलता जा रहा था और नया नया form बनता जा रहा था और बार बार फिर प्रस्तावकों का sign लेना पड़ता था तो स्व से लोग अचुनाव लड़ते हैं अब बात करते हैं उस दिन हुआ क्या था केस के बारे में सब जानना चाहता है बहुत सारे लोग मेरी जुबान से जानना चाहते हैं कि सच्चाई आखिर है क्या क्योंकि एक लोग जो विपक्स में बैटे हैं जो आलोचक बर्ग है हमारा वो यदि जराम बाबु को इस केस की जानकारी नहीं थी, तो फिर उनका हस्ताक्षर केस के आफ़े डिफिट में कैसे आया, तो सबसे पहले मैं आपको किलियरली बताना चाहूंगा, कि 39 तारीक को जिस दिन मेरा नोमिनेशन पेपर खरिदा गया, मैं कहां था, पुरा राज जानता है, मैं चत्रा में, स्रीमान, दीपक, गुपता जी के, जो हमारे दल से हैं, उनका नोमिनेशन था, यानि मैं दिन भर मेरा फॉर्म धन्èsन में, स्री, बोकारों में हमारे साथी खरिद रहें, और मैं कहां? चत्रा में, आगला दिन मैं कहां था? हजारी बाग में, यहीं फॉर्म जो भर रहे थे, वो मेरे साथी भर रहे थे, एक तारीक को मेरा नोमिनेशन होना था और दो दिन पहले ही हम लोग परना स्टार्ट हुआ तो हमारे साथी हमारे वकील की टीम के माध्यम से 10 केसों की जानकारी दी गई लेकिन जैसे ही 30 तारीक को सुबह हजारी बाग मुझे जाना था संजय दा के नोमिनेशन में उसी धर्मियान मैं गया प्रग्या केंद्र वहां हमारा साथी है उनसे मिलने ग किया यह स्टेटस है केस काफी बताईए उसका नोटिस हमको आया है 107 बन के कि हमको एक दिन उपास्तिती देना है कोट में तो बोलने आपको आप से रिक्वेस्ट है इस केस के बारे में डिटेल देजे फिर उनने 2015 का केस जो सणक जानका केस था और उस केस ने कोई activity नहीं ह तस साल पुराना केस हो चुका है लेकिन अभी तक कोई अक्टिविटी नहीं तो फिर उस केस का डिटेल दिया गया यानि फिर उस डिटेल को हम वाटसप के माध्यम से अपनी टीम को घेजे जो मेरा फॉर्म भर रहे हैं कि ये केस को इंक्लूड कीजे एक नया केस फिर मिला है यानि वो केस इंक्लूड किया गया आप केस नमबर 11 हो चुका है कब हुआ है संजेदा के नोमिनेशन में हम जा रहे हैं यानि दिन के 11 बजे मेरा केस नमबर हो रहा है 11 नोमिनेशन होता है संजेदा का हम विशूनगड आते हैं संजेदा को कोई भी चाहे तो संजेदा से फ हम तो अश्र चकीत होगा है कि नगडी मेरा कोई case ही नहीं है हाँ मेरा एक case है 23 March 2023 को विधान सभा घेराव के दोरान है और वो जगरनात पूर्था नामे है यानि मेरा नगडी में कोई case नहीं है मैंने संजेदव का है उन्हों का नई नहीं आप clear कीजए क्योंकि मेरे एक साथ की जनकारी मिली फिर हम लोगों ने आनन फानन में ये जनने के परियास किया कि उस केस में धारा क्या है तो फिर हम अपने साथ के माध्यम से जाना कि उसमें कितनी धाराएं है तारीख क्या है उस केस का संख्या क्या है यानि रात को 10 गारो बजे उस केस का सारा डिटेल्स मिलत हैं यानि इतना रात ब्लूट यानि सुवह ऊठके जो हम लोग का A document तयार हो चुका था फिर उसको reject करते हैं क्रोस करते क्यूं कियों फिर स्केश को एड करना था फ्रेस फिर बनता है । नम्रेश्ण को एड किया जाता है और हम लोग नोमिनेशन के लिए पहुंचते हैं चुकि यह केस दो साल पुरा ना था यह केस कब का है यह भी आपको पता दें यह केस है आपका 21 मार्च 2022 यह पहली बार जब यह अंदोलन अपनी पीक टाइम में था और हम लोग फर्स्ट टाइम विधान सवाग घराव का कारी किये थे उस समय का है और उस समय सभी जानते हैं कि हमारी अक्टिविटी बिल्कुल नियमता हुई थी वहाँ उस समय जो DSP मौझूद थे उन्होंने पास्वस्ट हो चुके थे और सबसे खास बात यदि डिटेंड ही करना था यदि वारंट ही निकालना था तो दो साल के दर्मियान मैंने नहीं करने से भी दो धाई हजर सभा किया है उस दर्मियान अरेस्ट करते चत्रा नोमिनेशन के समय अरेस्ट करते हजारी बाग नोमिनेशन के समय अरेस्ट करते लेकिन खैर साजिसे बहुत गहरी हैं साजिसों का जो जड़ है वो बहुत दूर तक फैला है लेकिन उमीद है कि हम लोग भी बीज हैं दबेंगे नहीं पुना ओग जाएंगे तो ये case का detail है मैं मानता हूँ case की जानकारी मुझे फिल्कुल 30 तारीक को confirm हुई है और 30 तारीक को जैसे ही confirm हुई अगले दिन nomination के दिन हम लोग अपना form को change कियें उस page को और नया page print out करके निकाले उसमें case के details को भरें और फिर मैंने अपना structure किया ये reality है ये fact है आप संजदा से पूछ सकते हैं कि संजदा ने जब मुझे जानकारी दी तो मेरे चेहरे में किस परकार से एक आश्यर चकीत का question mark था कि संजदा ऐसा कैसे होगा नहीं मेरा नाम ही नहीं हो सकता है इतना हम confident हैं तो ये case comment अब एक सवाल ये आ रहा है भाग गए फरार हो गए मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि भागने का अर्थ भागने की को कैसे आप परिवासित करेंगे मान के चलिए हम किसी नदी के बीचों बीच है और नदी के जो पानी है उस पानी को जिमवारी मिली है कि जरा महतों को घेर कर रखना है तो जहर सी बात है या तो मुझे नीचे सुरंग बना के निकलना होगा या तो उड़के निकलना होगा क्यों पानी की जमवारी है या फिर अगर मुझे साइड से निकलना है जिस तरह निकलेंगे तो पानी को खुद रास्ता देना होगा बिल्कुल यही बोकारो में जहां मेरी सभाव रही थी बिल्कुल चारो तरफ गोलाकार पुलिस खड़ी थी हाथ से हाथ मिलाकर पुलिस खड़ी थी आप वीडियो देख लिजेगा तो फिर हम कैसे निकलें जैसे बात उन्होंने रास्ता दिया है जी हाँ उन्होंने ही रास्ता दिया है मैं स्वेम उस वीडियो को वाइरल करूंगा पुलिस बैक पर आईए और इसकार्पियों के बॉर्णेट पर बैटकर कोई फरार होता है भाई अब सवाल है कि मैंने एक मैई नोमिनेशन में जाने से पुर्व रात को दो ढ़ाई बजे समसान घाट में मैंने वीडियो तीन बनाया था एक वीडियो में यह संदेश दिया था कि मुझे पूर्णा आशा है कि मेरा अरेस्टिंग हो जाएगा अरेस्टिंग होने के बाद फलाना, कारीकारणी, केंद्रा देख चोंगे मैंने ये भी उस वीडियो में गोशना किया था चुकि मुझे भी पूर्ण आसा था कि हम लोग मुषरी मुझे डिटेंड कर लिया जाएगा इसलिए आनन फानन में तीन सेटों को भरा गया क्योंकि पूर्ण आसा थी कि डिटेंड करेंगे ही करेंगे लेकिन वहां तक DC चमबर से बाहर निकलने तक मैं परिस्थितियां वहां बिलकुल विप्रित थी परिस्थितियां क्या थी बहुत सारे लोग पेट्रोल लेकर थे कि आत्मदाह कर लेंगे बहुत सारे लोग हिंसक और उग्र सोभाव रूप धारन कर चुके थे वीडियो फुटेज आप देखे होंगे यानि मैंने इसलिए वहां से निकलना वह चीत समझा मैं निकला हूँ प्राण नहीं मैं बार बार कहूँगा क्योंकि आप मेरा स्टेटमेंट अंतिम क्या था याद होगा कि स्पी सहाब माप कीजिए भीड की भावनाओं का संबान कीजिए डिटेन किसी और दिन कीजिए और हम वहां से निकल ग प्रce था कि हमें वह डिटेन कर लेते बिना किसी होहंगामे के बिना किसी उपध्राव के बिना किसी मुठभेड के पोसिवल नहीं था तेललक की भीड जेरралग की भीड फ़जार पूलीच अनंहोनी अप्रिय घटना घट जाती सम्भवत अगर हमें डिटेन किया जाता अभ अपने खर्चे से आने वाली पबलीक अपने चहते बेटे को अपने सामने आरश्ट होते वे बिलकुल भी नहीं देख पाती। तमाम पुलीस के प्राधिकारियों से पूछे या जन्मानस से पूछे मेरा यहीं अंतिमे स्टेट्मेंट था। और कितने लोग साधन जुटाने के बाद गये थे नमांकर रेली में यह बताने के अब शकता नहीं है गाओं में चर्चा है। यह टेंपो में के रुपिया दिया गया था और दिन भर रहने के के रुपिया दिया गया था यह किसी से छुपा नहीं है। मैं कहा रहा हूँ 10%, 15%, 20% गया होंगे उनके भी रेली में जो उनके नजदीक के लोग हैं जो उनके समर्थक हैं लेकिन मैक्सिमम लोग भाड़े से लेकर गये थे हैं यह आख को मालूम है। तो यह बिल्कुल परिष्थितियां सामानी नहीं थी कि हम वहां से डिटेंड कर लिये जाते हैं। में भी हैं आखों में आसो भी हैं और आखों में अंगारे भी हैं और मुझे लगता है वह कारवाज जल जाएगा इसलिए बिधी दिवस्था को मेंटेंड कीजिए डिटेंड किसी और दिन कीजिए। और बिल्कुल एसकार्पियों के बॉर्नेट से मैं निकला हूँ। उसके बाद फिर मैं नीचे बैठा और निकलते रहां। बिल्कुल पुलिस चारो तरब थी वहिया। भागना मतलब के उड़के जाते तो भागा मानते हैं।